हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो का टॉपिक है पैसिव ऑफ कमांड और Order, जो कि voice change का पार्ट है। तो passive of command of order, कोई भी अगर Sentence इम्पेरेटिव है, किसी भी तरह का Sentence जो कि इम्पेरेटिव में है, इम्पेरेटिव Sentence मतलब क्या होता है, वो सारा Sentence जिसमें, अ, जिसको पढ़ के हम लोग को कमांड, Order, रिक्वेस्ट या किसी भी तरह का एडवाइस या सजेशन का बोध हो, उसको हम लोग इम्पेरेटिव Sentence बोलेंगे। ओके, और वैसे अगर इम्पेरेटिव Sentence का मैंने एक वीडियो अपलोड कर दिया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दो दूँ, दे दूँगी और आप लोग उसे देख लेना। तो इम्पेरेटिव Sentence से वो सारे इम्पेरेटिव Sentence जिससे कि हम लोग को कमांड या Order का पता चलता हो, वो सभी Sentence को जब भी हम लोग एक्टिव से पैसिव में चेंज करते हैं, एक्टिव वॉइस से पैसिव में चेंज करते हैं, तो उस समय एक स्टार्टिंग में एक वर्ड लगता है जो है लेट। लेट का यूज़ करके हम लोग एक्टिव से पैसिव में चेंज कर देते हैं किसी भी तरह के इम्पेरेटिव Sentence को, जब भी पता चले कमांड या Order हो रहा है। रूल क्या है? रूल कुछ इस तरह है, वर्ड Order कि सबसे पहले let, let plus noun plus pronoun. Pronoun कौन सा रहेगा? मान लो उस Sentence में एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, उसको हम लोग को ऑब्जेक्ट केस में प्रोनाउन का इस्तेमाल होता है। Okay, plus V plus past participle. Okay, तो ये रहा हम लोग का रूल जिसके हेल्प से हम लोग इम्पेरेटिव Sentence जो Order या कमांड में है उसको हम लोग एक्टिव से पैसिव में चेंज कर सकते हैं। ओके, चलिए कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। सबसे पहला एग्जाम्पल है
झुमके रहे तो कान नहीं हो मोबाइल हुआ नहीं चुप।
example one, bring a table. Bring a table, ये तो पूरी तरह Order लग रहा है। ब्रिंग ए टेबल, एक टेबल लेके आओ, तो इसका कैसे चेंज करेंगे हम लोग? ब्रिंग ए टेबल जो कि एक्टिव वॉइस में है, इसको हम लोग को पैसिव में चेंज करना है, राइट? कैसे होगा? तो let a table be brought. Okay, यहाँ पे क्या है, लेट तो लग गया यहाँ पे, ये रहा Noun ए टेबल, ये रहा हम लोग का बी और ये रहा past participle. Okay, past participle किसका चेंज होता है? हमेशा वर्ब का। वर्ब का थर्ड फॉर्म जो है पास्ट पार्टिसिपल, मेन वर्ब का। तो मेन वर्ब यहाँ पे कौन है? ब्रिंग। ब्रिंग का चेंज हो गया ब्रॉट, और ए टेबल जो है हम लोग का Noun के रूप में आ गया यहाँ पे। प्रोनाउन क्यों नहीं हुआ? क्योंकि यहाँ पे there is no any object जिसको हम लोग प्रोनाउन में चेंज करें। तो हम लोग का करेक्ट आंसर ये होगा ब्रिंग अ टेबल का let a table be brought. एक और एग्जाम्पल है कॉल हर हियर, उसे यहाँ बुलाओ, इसका भी इसी तरह चेंज होगा पैसिव में, let her be called here.
ये रहा पैसिव में चेंज हो गया। ओके, लेट से स्टार्ट तभी करना जब कोई भी Sentence जो है वर्ब से स्टार्ट हो। ओके, यहाँ पे भी वर्ब है ब्रिंग, यहाँ पे भी वर्ब है कॉल। ओके, कोई भी Sentence जब वर्ब से स्टार्ट हो उसको हम लोग, अ, Passive voice में चेंज करते समय लेट का यूज़ करते हैं। तो एग्जाम्पल थ्री है सेंड देम अवे, उन लोगों को यहाँ से दूर हटाओ। तो कैसे चेंज होगा, let them be sent away. This is the passive form of this sentence. Passive of command order में सिर्फ एक ही तो इम्पोर्टेंट है, वो है ये रूल। ठीक है, ये रूल हमेशा याद रखना और ये रूल को फॉलो करके हम लोग किसी भी तरह के इम्पेरेटिव Sentence को जो कि कमांड ऑर्डर में उसको हम लोग एक्टिव से पैसिव इजीली चेंज कर सकते हैं। तो डोंट फॉरगेट दिस रूल। अब voice change में हम लोग का नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है पैसिव ऑफ क्वेश्चंस, यानी कि कोई भी introgative Sentence है, इंटरोगेटिव मतलब होता है question वाला, ठीक है, Sentence है, उसको हम लोग को एक्टिव से पैसिव में चेंज करना है। ओके, तो introgative Sentence का कब यूज़ करते हैं हम लोग, जब उसमें, उसमें क्या रहता है, एक चीज़ कॉमन है कि डब्ल्यू एच वर्ड्स, ठीक है, डब्ल्यू एच वर्ड्स कॉमन है। अब डब्ल्यू एच वर्ड्स कुछ भी हो सकता है जो कि डब्ल्यू एच से स्टार्ट हो, विच, व्हेन, व्हेन हो गया, whose, okay, these are the W H words and, uh, what, ये भी हो सकता है, और सो, सो ऑन। ये सारा हो गया हम लोग का डब्ल्यू एच वर्ड। ये कब यूज होता है, जब भी introgative Sentence होता है। introgative Sentence मतलब question वाला, यानी कि और एक ठो टाइप का Sentence होता है जिसमें हम लोग डू, डज यानी कि हेल्पिंग वर्ब, या फिर डिड और, अ, हैज, हैव या हैड, इन सब का मतलब हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करके question बनाता है। लेकिन अभी हम लोग फिलहाल ड-, जो ये Passive voice of question है डब्ल्यू एच को लेके चलते हैं। डब्ल्यू एच वर्ड से जितना सारा भी question होगा उससे रिलेटेड Sentence को एक्टिव से पैसिव में चेंज करेंगे। तो इसका रूल क्या है, वर्ड ऑर्डर। रूल को फॉलो करना बहुत ज़रूरी होता है, वरना बहुत सारे मिस्टेक्स होता है, साथ ही साथ कंफ्यूजन भी हो जाता है। तो व्हाट या विच ये लगेगा Sentence के स्टार्टिंग में, फिर वर्ब बी का यूज़ होता है, फिर subject plus past participle plus preposition. तो पहला एग्जाम्पल देख लो, एग्जाम्पल नंबर वन देखिए आप लोग, what interest interest her. This is the question जो कि एक्टिव में है, इसको पैसिव में चेंज करना है। तो कैसे चेंज होगा? What is she interested in. Okay, तो ये रहा हम लोग का पहला रूल जो कि विच या what use करने के लिए बोल रहा है, ये रहा। हम्म, this is verb be, this is subject, this is interested यानी कि पास्ट पार्टिसिपल। ये रहा हम लोग का पास्ट पार्टिसिपल, और जो इन है वो हो गया प्रीपोजिशन। डन। तो ये रहा व्हाट इंटरेस्ट हर, ठीक है, question एक्टिव में, पैसिव में क्या चेंज किया, what is she interested in. Verb be मतलब कि वो सारा वर्ब जो हेल्पिंग वर्ब है, ओके, जैसे कि इज, आर, एम, प्रेजेंट में, प्रेजेंट टेंस में, वाज वेयर का यूज पास्ट टेंस में, एंड शैल और विल का यूज होता है फ्यूचर टेंस में। These verbs are called verb be, okay. तो इसीलिए हम लोग यहाँ पे, अ, इंटरेस्ट है जो कि प्रेजेंट को, अ, बताता है कि नहीं ये Sentence जो है प्रेजेंट में है, तो इसलिए हम लोग इज का यूज़ किए हैं, ठीक है। प्रेजेंट का वर्ब भी कौन है, इज आर एम, तो यूज का यूज़ होगा सी के साथ, इसलिए, और ये प्रेजेंट था तो प्रेजेंट का यूज़ किया, पास्ट रहता है तो पास्ट का यूज़ करते हैं। अब एक Sentence चलता है जिसमें हम लोग पास्ट का एग्जाम्पल देखेंगे, तो जो कि एग्जाम्पल टू है, which won the election, election किसने जीता। तो यहाँ पे वर्ब का सेकंड फॉर्म है वॉन, वॉन जो है वो, वो वर्ब का सेकंड फॉर्म है, तो इसका चेंज कैसे होगा, which was the election won by, ये रहा इसका पैसिव फॉर्म। यहाँ पे देखो वाज का यूज है, यूज है क्योंकि ये जो वर्ब है वर्ब भी है, ओके, वाज है क्योंकि यहाँ पे पास्ट है, द इलेक्शन वॉन बाय, बस इतना ही, क्योंकि यहाँ पे वन बाय के बाद कोई ना कोई ऑब्जेक्ट रहता है, लेकिन यहाँ पे नो ऑब्जेक्ट, यहाँ पे कोई भी नहीं है, ठीक है, चूंकि यहाँ पे कोई भी नहीं है तो इसलिए हम लोग को बस बाय लिख के छोड़ देना है। और इलेक्शन तो हम लोग का ऑब्जेक्ट है तो ये सब्जेक्ट में डूब जाएगा, यहाँ पे सब्जेक्ट रहता है तो वो ऑब्जेक्ट में जाता है यहाँ पे, ठीक है। तो रूल फॉलो कर रहा है, which was the election won by question mark, okay. अब चलते हैं हम लोग एग्जाम्पल थ्री में। एग्जाम्पल थ्री, इसमें हम लोग फ्यूचर का एग्जाम्पल देखेंगे। Which will he do, okay, will है वर्ब बी, ये जो है वर्ब बी है, इसका समझ में आ रहा है ये फ्यूचर में होगा, तो इसका चेंज भी हम लोग कुछ फ्यूचर के हिसाब से ही करेंगे। तो what will be done by him, okay, यहाँ पे जो ही है वो क्या है, सब्जेक्ट का रूप है, इसलिए हम लोग इसको ऑब्जेक्ट में भेज देते हैं तो ये हिम हो जाता है। डू का हो गया वर्ब का पास्ट पार्टिसिपल यानी कि डन, ओके, विल का हमेशा विल बी, ठीक है, बी लगेगा और प्लस ये, अ, वर्ब भी है, फ्यूचर टेंस का वर्ब भी, फ्यूचर टेंस में जो वर्ब बी यूज होता है वो है ये। तो ये रूल भी पूरी तरह से फॉलो करा जो हम लोग पिछले पेज में वर्ड ऑर्डर लिखे हैं वो। तो ये हो गया change, what will, what will he do, तो इसका चेंज क्या होगा, what will be done by him in the passive voice. अच्छे से क्लियर होने के लिए एक और एग्जांपल देख लें। Which book do you want, तुम्हें कौन सा बुक पसंद है, okay, this is a question in the active voice. इसको हम लोग को पैसिव में चेंज करना है, तो which book is wanted by you. यहाँ पे ध्यान से देखना कि बुक पहले है तो समझ में आ रहा है कि ये सब्जेक्ट है और यू जो है बाद में आ रहा है, तो ऐसा लग रहा है कि ये ऑब्जेक्ट है, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है। तुम्हें कौन सा बुक पसंद है, जब हम हिंदी में बोल रहे हैं तो तुम्हें पहले आ रहा है और बुक बाद में आ रहा है, राइट। तो इसीलिए जो यू है यानी कि तुम्हें, वो जो है लास्ट में चला जाएगा, सब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट हो जाएगा और बुक जो है ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट में आ जाएगा। डन। और इज रहा ये वर्ब का बी, क्यों यहाँ पे बी लगा, क्योंकि डू जो है प्रेजेंट में है, राइट,
ये तो
ये प्रेजेंट टेंस में है तो इसका जो है इज हो गया। फिर वांटेड वर्ब का थर्ड फॉर्म, फिर बाय यू। हमेशा याद रखना कि ये हेल्पिंग वर्ब के बाद, ये हेल्पिंग वर्ब है ना, हेल्पिंग वर्ब के बाद हमेशा मेन वर्ब का यूज़ होता है, ठीक है।
आ रहे हैं आ रहे हैं।
और voice change में क्या होता है, एक तो बाय जरूर लगता है और बाय के बाद हमेशा क्या लगता है हम लोग का, जो सब्जेक्ट है वो ऑब्जेक्ट रूप में यहाँ पर आ जाएगा। तो ये question जो है which book, uh, do you want, पूरी तरह से Passive voice में चेंज हो गया, which book is wanted by you. अब यहाँ पे एक पॉइंट नोट कर, नोट करने वाला है कि अभी तक मैं विच, व्हेन, व्हाट, हुज इन सबसे बताया है, लेकिन हु जो है ये भी तो डब्ल्यू एच वर्ड है, इससे मैंने एक भी एग्जाम्पल या इसका मैंने रूल अभी तक नहीं दिया है कि कैसे इसको चेंज करें। तो देख लो, अब वर्ड ऑर्डर देख लीजिए, बाय हुम, वर्ड ऑर्डर कुछ इस तरह है, by whom plus verb be plus subject plus past participle.
Okay, this is a rule. जब भी हु से कोई भी स्टेटमेंट स्टार्ट होता है तब हम लोग ये वाला रूल जो है फॉलो करते हैं। ओके, क्या करते हैं, एक तो एग्जांपल से देख लेते हैं, समझ में आ जाएगा। Example 1, who built the Taj, Taj को किसने बनाया। Okay, who built the Taj, तो इसका क्या चेंज होगा, हु का पता हम लोग को बाय हुम हो जाता है, तो by whom plus verb be, verb be यानी कि वॉज। यहाँ पे क्यों वॉज लगा, क्योंकि बिल्ड जो है वो वी टू है। Okay, was the Taj built. Okay, built क्या है, पास्ट पार्टिसिपल, द ताज क्या है, सब्जेक्ट, वॉज क्या है, verb we, and by whom तो लगेगा ही। ओके, जब भी हु से स्टार्ट होता है कोई भी question तो बाय हुम Passive voice में चेंज करते समय जरूर से जरूर लगाता है। ओके, और एक बात ध्यान रखने वाली है कि ये जो question में जब भी हेल्पिंग वर्ब जो है सब्जेक्ट के पहले आ जाता है। चलते हैं एक और एग्जाम्पल की ओर। हु किल्ड रावणा, रावण को किसने मारा, तो यहाँ पे तो वी टू है, समझ में ही आ रहा है। तो इसका चेंज कैसे होगा, कुछ इस तरह, बाय हुम, हु है तो बाय हुम लगेगा ही, ऑब्वियस है, वाज क्योंकि वी टू है, रावणा किल्ड। ओके, क्या बताया हम, सब्जेक्ट के पहले लगेगा हम लोग का हेल्पिंग वर्ब जब भी question रहता है तब, लेकिन अगर question नहीं रहा, सिर्फ स्टेटमेंट रहा, तो सब्जेक्ट के बाद लगेगा हेल्पिंग वर्ब, ठीक है, और उसके बाद लगेगा हम लोग का मेन वर्ब जो कि किल्ड है, मेन वर्ब। ये लेकिन सिंपल Sentence में, ओके, सिंपल Sentence है, लेकिन जब भी question वाला Sentence होता है तो सब्जेक्ट के पहले हम लोग, अ, हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करते हैं। ओके, अब चलते हैं लास्ट एग्जाम्पल की ओर। एक और एग्जाम्पल है, example 3, who has stolen my watch. इसका पैसिव में कैसे चेंज होगा, by whom has my watch been stolen, right, change हो गया। इस Sentence में बाय हुम जैसे कि लगा यहाँ पे, वर्ब भी कौन है, हैज बीन, लेकिन हैज को हम लोग यहाँ लिखे, फिर एक सब्जेक्ट, फिर बीन लिख दिए, नो प्रॉब्लम। हैज हो गया हम लोग का वर्ब भी, फिर हो गया हम लोग का सब्जेक्ट, फिर आ गया हम लोग का पास्ट पार्टिसिपल। तो ये Sentence पूरी तरह से सेटिस्फाइड है और ऐसे ही रूल को फॉलो करते रहोगे तो एक्टिव से Passive voice करना बहुत ईजी हो जाएगा, भले ही question ही क्यों ना हो। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मेरा नेक्स्ट वाला जो वीडियो का टॉपिक रहेगा वो है question के मॉडल वर्ब अथवा ऑक्सिलरी वर्ब का परिवर्तन Passive voice में कैसे करता है, ये वाला बताने वाला। Okay, so friends, thanks for watching my video, see you on the next video.